Good morning. Magnetic properties of materials में आज हम uh, एक स्पेशल ग्रुप ऑफ आयंस पढ़ने जा रहे हैं जिसको कहते हैं लौह समूह आयन। इसके बाद हम फेरोमैग्नेटिज्म की स्टडी भी करेंगे। तो देखिए, लौह समूह आयंस कौन से होते हैं? आ, कुछ आयंस का ग्रुप है, जैसे टाइटेनियम है, वेनेडियम, क्रोमियम प्लस थ्री, जिनकी संयोजकता प्लस थ्री है यहाँ पर, manganese plus three, iron plus three and plus two वाले भी कुछ आयन हैं, जैसे iron plus two, cobalt, nickel and copper. इनमें क्या होता है कि थ्री पी सिक्स तक, थ्री पी तक उपकोष तक सभी उपकोष टोटली फिल्ड रहते हैं, कंप्लीटली फिल्ड रहेंगे सब शेल्स थ्री पी तक। एंड थ्री डी वाले आंशिक रूप से भरे रहते हैं, जितने भी उनकी इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर है उनके अकॉर्डिंग आउटर शेल में उनके, तो आउटर शेल इसमें थ्री डी होती है, तो थ्री डी में थ्री डी सब शेल आंशिक रूप से भरा होता है और थ्री पी तक सभी कम्प्लीटली फिल्ड होते हैं। पी इफेक्टिव के experimental values and theoretical values match नहीं करते हैं। इन आयंस की अगर पी इफेक्टिव की स्टडी की जाए, P effective is G, G is a Landau factor and under the root J into J plus 1, where J is the total quantum number of that particular ion. So, uh, P effective theoretical and P effective experimental match नहीं करती हैं। सो, यहाँ पर अगर एक अजम्पशन लें कि पी इफेक्टिव में J की जगह जो J quantum number है, टोटल क्वांटम नंबर, उसको शिफ्ट कर दे हम स्पिन क्वांटम नंबर S से, तो then जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ हैं वो मैच कर रही हैं, अप्रॉक्सीमेटली इक्विवेलेंट होती हैं अगर J की जगह S put कर दिया जाए तो। That mean ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि J जो टोटल क्वांटम नंबर है उसमें, या जो J जो टोटल मैग्नेटिक मोमेंट है, यहाँ पर चुंबकीय संवेग है, सो, जिसकी वैल्यू L प्लस S होती है, जो कि L और S दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, केवल S इसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है, केवल स्पिन एंगुलर मोमेंटम इसमें कंट्रीब्यूशन दे रहा है। तो इसका मतलब L जो है कहीं ना कहीं किसी ना किसी रीज़न से जो L है, कक्षीय कोणीय संवेग है या चुंबकीय संवेग है, उसकी वैल्यू ज़ीरो हो रही है, कक्षीय संवेग की वैल्यू ज़ीरो हो रही है। तो इसका मतलब इसका रीज़न हमें ढूंढना पड़ेगा कि इस क्यों इन आयंस में L का क्वेंचिंग हो रहा है, मतलब L का सप्रेशन हो रहा है, L का दमन हो रहा है। क्वेंच होना मतलब ख़त्म हो जाना, दमन होना किसी रीज़न से, तो वो रीज़न हम देखते हैं।
तो इसे स्टोनर ने स्टोनर ने बेटर समझाया, एक रीज़न दिया। देखिए, रेयर अर्थ आयंस में रेयर अर्थ आयंस अलग होते हैं, जैसे कि <clears throat> रेयर अर्थ आयंस में बाह्य उपकोश में five S two five P six electrons होते हैं, वहाँ पर एल का क्वेंचिंग नहीं होता है, वहाँ पर क्वेंचिंग नहीं होता है। तो इन्होंने रीज़न दिया कि ये डिफरेंस क्यों, कि रेयर अर्थ आयंस में तो क्वेंचिंग एल का कंट्रीब्यूशन मिल रहा है, लेकिन आयरन ग्रुप आयंस में एल का कंट्रीब्यूशन नहीं मिल रहा है। तो रेयर अर्थ आयंस में क्या होता है कि बाह्य उपकोश में five S two five P six electrons होते हैं बाह्य उपकोश में, जो कि फोर एफ उपकोश जो कि अंदर होता है, क्योंकि उसमें जो फिलिंग होती है इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग किस तरह से होती है कि फोर एफ उपकोश बाद में भरा जाएगा, पहले फाइव एस टू और फाइव पी सिक्स भरे जाएँगे, देन फोर एफ उपकोश भरा जाता है, उसकी एनर्जी कम होती है, देन वो बाद में भरा जाता है, सॉरी उसकी एनर्जी ज़्यादा होती है तो वो बाद में भरा जाता है। एनर्जी के क्रम में इलेक्ट्रॉन्स भरे जाते हैं, जिन उपकोशों की एनर्जी कम होती जाएगी उनको पहले भरेंगे और जिनकी एनर्जी हायर होती जाती है उनको बाद में फिल किया जाता है। तो फोर एफ की जो एनर्जी होती है वो हायर होती है in comparison to five S and five P, तो इसलिए पहले five S two five P six की फिलिंग होगी और फिर फोर एफ की फिलिंग होती है, लेकिन फोर एफ अंदर होता है, फाइव एस और फाइव पी बाहर होते हैं, इस वजह से फोर एफ उपकोश को शील्डिंग प्रोवाइड करते हैं। फाइव एस टू और फाइव पी सिक्स उनके ऊपर आ जाने से उनको शील्ड मतलब कि उनका बचाव करते हैं उसका। इस वजह से जो क्रिस्टल पोटेंशियल है, क्रिस्टल पोटेंशियल जो होता है उन इलेक्ट्रॉन्स को प्रभावित नहीं कर पाता है, इस वजह से उन आराम से इजीली वो कक्षीय गति कर पाते हैं, उसकी वजह से उनमें कक्षीय मोमेंटम और फिर कक्षीय चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न हो जाता है, तो एल का कंट्रीब्यूशन होता है। लेकिन जो आयरन ग्रुप मटीरियल आयंस होते हैं उनमें थ्री डी उपकोश जो कि पार्शियली फिल्ड है, आंशिक रूप से भरा हुआ है, वो सबसे बाहरी उपकोश होता है, उसके बाहर कोई भी उपकोश नहीं है, तो वो डायरेक्टली क्रिस्टल पोटेंशियल के संपर्क में आएगा और उसके इलेक्ट्रॉन्स की जो गति है वो क्रिस्टल पोटेंशियल के द्वारा प्रभावित होती है, इसलिए इनकी कक्षीय गति पड़ोसी आयंस के क्षेत्र से बंध जाती है, वो कक्षीय गति इजीली नहीं कर पाते हैं। पोटेंशियल जो है वो बाधा है एक तरीके से, पोटेंशियल बैरियर की तरह व्यवहार करता है, तो उसको इलेक्ट्रॉन्स को कक्षीय गति नहीं करने देता है, इसलिए तथा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा घूर्णन नहीं हो पाता है। तो मैग्नेटिक फील्ड जो लगाया है हमने उस की प्रेजेंस में जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो उसमें प्रोड्यूस ही नहीं हो पाएगा कक्षीय गति की वजह से, इसलिए एल का कंट्रीब्यूशन यहाँ पर नेग्लिजिबल मान लिया जाएगा, नगण्य होता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है और बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, इसे हमें बिल्कुल ध्यान में होनी चाहिए कि लो जो समूह आयन हैं, लो समूह आयनों में टोटल क्वांटम नंबर केवल स्पिन क्वांटम नंबर के द्वारा ही उसका योगदान क्यों होता है, क्यों, या फिर क्वेंचिंग ऑफ एल, एल का दमन, कक्षीय कक्षीय कोणीय संवेग का दमन क्यों होता है? तो ये हमें थ्योरी ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखिए हम फेरोमैग्नेटिज्म के बारे में पढ़ते हैं। फेरोमैग्नेटिज्म की जो थ्योरी है वो वीज ने दी थी। Weiss theory of ferromagnetism. Weiss ने अपनी थ्योरी में क्या कहा कि पैरामैग्नेटिक मटेरियल में भी क्या होता है, आघूर्ण होते हैं, चुंबकीय द्विध्रुव होते हैं और वो मैग्नेटिक फ़ील्ड लगाने पर मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में ओरिएंट भी होते हैं। उनका जो अलाइनमेंट है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में होता है। तो फिर ऐसा क्यों है कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल और पैरामैग्नेटिक मटेरियल में अंतर क्यों है? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में स्वतः चुंबकीय क्षेत्र पाया जाता है। स्वतः चुंबकीय क्षेत्र क्या है कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में खुद के मटेरियल के अंदर ही खुद के छोटे छोटे चुंबकीय क्षेत्र, मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र किसे कहेंगे, जिसमें कि चुंबकीय द्विध्रुवों की डायरेक्शन एक ही डायरेक्शन में होती है, तो वहाँ क्या होता है कि उनका नेट चुंबकीय आघूर्ण हमें मिलता है। जब चुंबकीय द्विध्रुवों की डायरेक्शन एक ही डायरेक्शन में होती है सभी की, तो हमें नेट चुंबकीय आघूर्ण मिलता है। तो यहाँ पर क्या है, पूरे मटेरियल का चुंबकीय द्विध्रुवों की डायरेक्शन सेम डायरेक्शन में नहीं होती है, बल्कि छोटे छोटे डोमेन्स बन जाते हैं, छोटे छोटे क्षेत्र बन जाते हैं। या हम अगर समझाने की भाषा में कहें तो अपने अपने घर बना लेते हैं जिनमें सभी फैमिली मेंबर्स की डायरेक्शन सेम डायरेक्शन में होती है, एक ही दिशा में वो अलाइंड होते हैं। तो इनको क्या कहते हैं, डोमेन्स कहा जाता है। तो इस थ्योरी को भी डोमेन थ्योरी भी कहा जाता है। वीज ने जो दी थी वो डोमेन थ्योरी दी थी। तो डोमेन्स देखिए क्या होते हैं, चुंबकीय पदार्थ में छोटे छोटे प्रभाव क्षेत्र बन जाते हैं जिनमें सभी एटम्स समान स्पिन स्टेट में होते हैं। एक ही स्पिन स्टेट होगी तथा भिन्न भिन्न डोमेन्स में स्पिन स्टेट्स भिन्न भिन्न होती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि एक डोमेन में तो सभी एटम्स की डायरेक्शन सेम होगी, लेकिन अगर अलग अलग डोमेन की बात करेंगे तो वहाँ पर सेम डायरेक्शन मिलना is not necessary, that is differ, that is different. तो उससे क्या होता है, पदार्थ का नेट मैग्नेटाइजेशन जो होगा, रिजल्टेंट मैग्नेटाइजेशन प्रत्येक डोमेन के मैग्नेटाइजेशन के वेक्टर सम के इक्विवेलेंट होगा। क्योंकि वेक्टर सम तो हमें करना पड़ेगा कि जहाँ डायरेक्शन की बात हम करते हैं वहाँ वेक्टर ही लेना पड़ता है। तो पदार्थ का रिजल्टेंट मैग्नेटाइजेशन प्रत्येक डोमेन के मैग्नेटाइजेशन वेक्टर के सम के इक्विवेलेंट होता है। प्रत्येक डोमेन में देखिए, प्रत्येक डोमेन में स्वतः चुंबकन स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन होता है। प्रत्येक डोमेन में स्वतः चुंबकन, तो ये स्वतः चुंबकन क्यों है? ये इसी वजह से है क्योंकि आ, उनकी जो डाइपोल्स की डायरेक्शन है वो एक ही डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में, एक ही दिशा में उनका फेस होता है, तो इसे हम स्पॉन्टेनियस मैग्नेटाइजेशन कहते हैं। इसीलिए फेरोमैग्नेटिक मटेरियल स्वतः चुंबकित होते हैं, उनमें खुद का चुंबकन क्षेत्र पाया जाता है। तो ये जो स्वतः चुंबकन होता है वो पदार्थ के आणविक क्षेत्र के अस्तित्व के कारण होता है। अब ये आणविक क्षेत्र क्या होता है, ये वीज ने दिया था। इसे हम वीज का आणविक क्षेत्र भी कहते हैं, वीज फ़ील्ड भी कहते हैं। इसकी वजह से परमाणुीय द्विध्रुव एक डोमेन में समांतर संरेखण की स्थिति में आ जाते हैं। ये जो मॉलिक्यूलर फ़ील्ड होता है, इसकी वजह से ही, इसकी वजह से ही डोमेन में सभी एटम्स की डायरेक्शन सेम होती है, पैरेलल अलाइनमेंट होते हैं। आणविक क्षेत्र या वीज फ़ील्ड जो होता है एच एम, इसे हमने क्या कहा है, एच एम का है, that is directly proportional to M. And what is M here? M है स्वतः चुंबकन की तीव्रता, क्योंकि एच एम जो है एक्सटर्नली अप्लाइड फ़ील्ड नहीं है, बल्कि क्या है, पदार्थ में उत्पन्न स्वतः चुंबकीय क्षेत्र है, जिसे आणविक क्षेत्र या वीज फ़ील्ड भी कहा जाता है। और ये डिपेंड करता है किससे, कि पदार्थ की स्वतः मतलब खुद से चुंबकित होने की कितनी क्षमता है, कितना ज़्यादा वो खुद के एटम्स की स्पिन को या खुद के एटम्स के डाइपोल्स, मैग्नेटिक डाइपोल्स को एक डायरेक्शन में संरेखित कर सकता है। तो that is the intensity of its magnetization. So H M का जो ये एच एम इक्वल्स टू हो गया, हमने प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट दिया है लैम्डा, और लैम्डा होता है वीस कांस्टेंट जो कि टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। तो जैसा कि हमने बात करी थी अनाइसोट्रॉपिक एनर्जी की, जहाँ हमने बात करी थी म्यू नोट बी की, म्यू नोट बी जो होती है वो अनाइसोट्रॉपी एनर्जी होती है सिस्टम की, वो होती है पदार्थ को चुंबकित करने की क्षमता, पदार्थ को मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में किस हद तक वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में डाइपोल्स को ले जा सकती है या आघूर्ण को संरेखित कर सकती है। तो और जो थर्मल एनर्जी होती है, थर्मल एनर्जी होती है वो क्या करती है, उस डायरेक्शन से दूसरी तरफ या उस डायरेक्शन से अदर साइड में ले जाने की कोशिश करती है। तो दोनों एनर्जीज क्या होती है, एक दूसरे का अपोज करती हैं। मतलब अनाइसोट्रोपी एनर्जी तो उस पदार्थ में चुंबकीय चुंबकन तीव्रता को बढ़ावा देगी और थर्मल एनर्जी उसको कम करने की कोशिश करेगी। सो लैम्डा जो होता है Weiss constant that depends on temperature, ये टेम्परेचर पर भी निर्भर करता है, और एम यहाँ पर स्वतः चुंबकन की तीव्रता है। अतः पदार्थ में बाह्य चुंबकीय क्षेत्र बी की उपस्थिति में किसी परमाणु पर कार्यरत कुल परिणामी क्षेत्र, अगर अब हमने उस लो चुंबकित पदार्थ पर बाहरी रूप से बी चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई किया है तो बी एम की वैल्यू हो जाएगी B plus mu naught H M, क्योंकि बी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र हो गया और जो स्वतः चुंबकीय क्षेत्र होगा, चुंबकीय क्षेत्र होगा वो उसकी वैल्यू होगी mu naught H M. So H M की हमने वैल्यू पुट कर दी यहाँ पर, लैम्डा और म्यू नोट इंटू एम हो गया। अब हमने माना कि कैपिटल एन Capital M is capital N is a number of atoms per unit volume. System के इकाई वॉल्यूम में टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितना है? कैपिटल एन एन है। प्रत्येक परमाणु का कुल कोणीय संवेग क्वांटम संख्या जे है। कुल कोणीय संवेग क्वांटम संख्या क्या है? जे है। तो पदार्थ की चुंबकन तीव्रता कितनी हो जाएगी? एम इक्वल्स टू हो जाएगी N mu B X. Okay, क्योंकि म्यू बी एक्स होगी और एन अगर total number of atoms per unit volume है तो एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। एन म्यू बी एक्स पदार्थ की चुंबकन तीव्रता को व्यक्त करेगा। Where mu equals to, mu क्या है? ये चुंबकीय आघूर्ण को बताता है जिसकी वैल्यू होगी G mu B J. Total चुंबकीय आघूर्ण है, यहाँ पे जी लैंडेज फैक्टर है, म्यू बी बोर मैग्नेटोन है और कैपिटल जे कुल चुंबकीय कोणीय संवेग है। सो, यहाँ बी एक्स की वैल्यू, जो बी एक्स है हमारा वो ब्रिलियन फंक्शन कहलाता है जिसकी वैल्यू हमने पैरामैग्नेटिक मटेरियल के केस में निकाला था। Quantum theory of paramagnetic materials, two J plus one over two J cot hyperbolic two J plus one over two J X minus one upon two J cot hyperbolic X upon two J, where X equal to K mu B upon upon K B T. ठीक है, यहाँ पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए थी। एक्स की जो ये वैल्यू है ये पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स के थी। लोह चुंबकीय मटेरियल्स के लिए बी की जगह हम बी एम पुट कर देंगे जिसकी वैल्यू हमने निकाली है B plus lambda mu naught M. अगर यहाँ तक हमने कर लिया, देन देखिए स्वतः चुंबकन के लिए अगर पदार्थ में स्वतः चुंबकन है तो बाहरी रूप से अप्लाइड फील्ड जीरो हो जाएगा, तो बी को हम जीरो पुट कर देंगे यहाँ। तो एक्स की वैल्यू आ गई mu lambda mu naught M, M is a function of temperature upon K B T, where M T चुंबकन तीव्रता ताप की फंक्शन है। For T equals to zero, देखिए अगर टी की वैल्यू ज़ीरो होगी तो एक्स की वैल्यू इनफाइनाइट होगी। इस केस में जब एक्स की वैल्यू इनफाइनाइट होगी तो बी एक्स की वैल्यू होगी कोट हाइपरबोलिक एक्स जो मल्टीपल में है तो एक्स की वैल्यू कोट हाइपरबोलिक एक्स की वैल्यू या कोट हाइपरबोलिक इनफाइनाइट की value is one, cot hyperbolic infinite की वैल्यू वन होती है, तो वन पुट कर देंगे तो बी एक्स की वैल्यू हमें मिलेगी वन। ओके, और बी एक्स की वैल्यू वन होगी तो एम की वैल्यू मिलेगी N into mu. N into mu M S को व्यक्त करता है, मतलब संतृप्त चुंबकन को व्यक्त करता है। तो जब स्वतः चुंबकन की बात करी हमने, जब हमने टी की वैल्यू ज़ीरो की बात करी, जब थर्मल एनर्जी बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं कर रही है, जब थर्मल एनर्जी की वैल्यू ज़ीरो है तो देखिए जब थर्मल एनर्जी हम ताप को बिल्कुल ज़ीरो कर देंगे तो पदार्थ के सभी डाइपोल्स की डायरेक्शन एक ही दिशा में होगी और वो क्या होगी, संतृप्त चुंबकन की अवस्था होगी। मतलब कि जितनी पॉसिबिलिटी होगी पदार्थ के मैग्नेटिक होने की या मैग्नेटाइज्ड होने की, तो पदार्थ उतना मैग्नेटाइज्ड हो चुका, क्योंकि उसे डिस्टर्ब करने वाला कोई है ही नहीं। उसको डिस्टर्ब कौन करता है? थर्मल एनर्जी करती है, टेम्परेचर करता है, और यहाँ हमने टेम्परेचर को बिल्कुल ज़ीरो मान लिया।
Okay, so T equals to zero पर एम की वैल्यू एम एस नोट या संतृप्त चुंबकन हमें प्राप्त होगा। अब हम रखते हैं N mu equals to M S naught in equation one and two में हम पुट कर देते हैं, तो हमें मिलेगी एम टी, जो इक्वेशन नंबर वन में एम जो है ताप का फलन है, यहाँ पर अगर हम एन म्यू को एम एस लिख देते हैं तो ये हो जाएगा M T equals to M S zero B X. M S zero क्या है, ज़ीरो टेम्परेचर पे, ज़ीरो टेम्परेचर पे एम की वैल्यू क्या होती है, एम एस होती है, मतलब संतृप्त होती है। So M T over M S naught zero equals to B X आ गया। इसी तरह से इक्वेशन नंबर टू में देखिए एक्स इक्वल्स टू एन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे हम इसे, हमारे पास आ जाएगा N mu square, okay mu से भी कराएँ, N mu square over N K B T into mu lambda mu no mu zero M T, M T upon M S naught, again यहाँ से हमने निकाल लिया इसकी वैल्यू इक्वेशन नंबर फोर से। नेक्स्ट देखिए, ये हमने दो ग्राफ बनाए, जो इक्वेशन नंबर थ्री और फोर है, यहाँ पर एक ये दो हमें ग्राफ मिल रहे हैं, एक्स एक्स एक्सिस पे हमने एक्स की वैल्यू ली है और वाई एक्सिस पे हमने M T upon M S zero की वैल्यू ली है। ठीक है, अब देखिए ये जो कर्व फर्स्ट है, इसमें कर्व फर्स्ट जो है थोड़ा सा स्लोप है जिसमें that is that represents the quantum theory of paramagnetism, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पैरामैग्नेटिक मटेरियल है और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, इनमें सिर्फ एक ही टर्म का यहाँ डिफरेंस, अगर मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन में हम देखते हैं तो यहाँ पर केवल एक ही चीज़ का डिफरेंस आ रहा है कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए हमने एक्स की एक्स की वैल्यू में बी की जगह बी एम पुट किया है। And what is B M here, externally applied field में एक टर्म और ऐड कर दी lambda mu naught M, that is Weiss magnetic field, जो कि पदार्थ में स्वतः चुंबकीय क्षेत्र को बता रहा है, स्वतः चुंबकन को बता रहा है, तो वो पदार्थ में ऑलरेडी होता है। तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल इसीलिए पैरामैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक मटेरियल से डिफरेंट है कि इनमें स्वतः चुंबकन का गुण पाया जाता है, अपने आप ही इनके जो डाइपोल्स होते हैं, मैग्नेटिक डाइपोल्स, वो एक ही डायरेक्शन में अलाइंड होते हैं। So that is the basic difference between paramagnetic and ferromagnetic materials. तो यहाँ पर जो कर्व फर्स्ट और कर्व सेकंड है वो हमें एक कर्व फर्स्ट बता रहा है पैरो पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स की क्वांटम थ्योरी के बेसिस पे कर्व मिल रहा है, और सेकंड कर्व मिल रहा है हमें फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए जो कि वीस के अकॉर्डिंग दी गई थी। आ, हम्म, यहाँ देखिए कर्व फर्स्ट में M T upon M S zero की वैल्यू बी एक्स है, लेकिन कर्व सेकंड में M T upon M S zero की वैल्यू है K B T X upon N lambda mu square mu naught. यहाँ दो वक्र जिस बिंदु पर परस्पर काटते हैं वह एक्स के संगत M T upon M S naught का मान बताएगा। यह स्वतः चुंबकन की स्थिति होगी। तो स्वतः चुंबकन की स्थिति कब आएगी? जब पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए देख सकते हैं हम कि जब x की वैल्यू बढ़ रही है, x की वैल्यू क्या है, mu B upon K T है, तो जब x की वैल्यू बढ़ने का मतलब हो गया कि मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बढ़ रही है, उसकी इंटेंसिटी बढ़ रही है। तो जब इंटेंसिटी बढ़ रही है तो हम देख सकते हैं यहाँ से, सॉरी, ये आप देखिए इसमें ये M T upon M S zero की वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है। तो जब मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बढ़ाते जाएँगे हम तो इसकी वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब जो टेम्परेचर, किसी टेम्परेचर पर जो मैग्नेटाइजेशन इंटेंसिटी है वो एम एस नोट की तरफ जा रहा है, मतलब कि स्वतः चुंबक कम की तरफ अप्रोच कर रहा है। और यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो गया, स्वतः चुंबकित हो चुका, मतलब कि एक संतृप्त अवस्था आ चुकी। संतृप्त अवस्था, संतृप्त अवस्था क्या होती है कि सभी जो मैग्नेटिक डायपोल्स थे उनका अलाइनमेंट सेम डायरेक्शन में हो चुका, जितना होना था उतना हो चुका, उसके बाद कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, उसके बाद उसमें डायपोल्स हैं ही नहीं कि वो किसी डायरेक्शन में अलाइंड होंगे। लेकिन यहाँ पर आप देखिए वीस फील्ड वाला जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए जो कर्व है वो भी कंटिन्यूसली बढ़ रहा है। जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा उसमें भी क्या होंगे, एक ही डायरेक्शन में अलाइंड होते जाएँगे। जो डोमेन्स हैं यहाँ पर क्या है, हम डोमेन्स की बात करेंगे कि डोमेन्स जो हैं वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइंड हो रहे हैं। लेकिन इसमें भी क्या होगा कि यहाँ पर आकर और ये यहाँ से कट कर रहा है, इसका मतलब ये संतृप्त अवस्था को बता रहा है। तो ये जो है ये स्वतः चुंबकत्व की पॉइंट है, इसका मतलब कि यहाँ पर पार्टिकल्स क्या हो रहे हैं, स्वतः चुंबकित हो रहे हैं, उनको ज़रूरत ही नहीं है किसी मैग्नेटिक फील्ड की, ठीक है। पॉइंट ज़ीरो पर कर्व टू की प्रवणता कर्व फर्स्ट की प्रवणता से कम या बराबर होगी। स्वतः चुंबकन की आवश्यक शर्त यही होती है कि जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है उनके लिए जो कर्व आ रहा है M T upon M S naught का, उसकी प्रवणता पैरामैग्नेटिक मटेरियल के लिए आने वाले कर्व से कम होगी या बराबर होगी। तो देखिए एट पॉइंट जीरो पर since x is very very less than from one है ओरिजिन पे, एक्स की वैल्यू एक्स से बहुत कम है और इस केस में बी एक्स की value x upon three J plus one upon J से हम देते हैं। So M T upon M S zero की वैल्यू हो गई x upon three J plus one over J, okay, क्योंकि that is equal to बी एक्स है M T upon M S zero की वैल्यू यहाँ से इक्वेशन नंबर थ्री से। तो हमने इसको इक्विवेलेंट कर दिया। कर्व फ़र्स्ट की ज़ीरो पर प्रवणता M T upon M S zero upon X प्रवणता होती है वाई ओवर एक्स तो वाई जो है अक्ष पे हमने क्या लिया M T upon M S और एक्स अक्ष पे एक्स लिया है तो ये वैल्यू हमें दे रही है one upon three J plus one upon J. इसी तरह कर्व टू की ज़ीरो पर प्रवणता कितनी है? दैट इज़ फिक्स ये अब कांस्टेंट स्लोप है। K B T X upon N lambda mu square mu naught है। तो ये जो रिलेशन हम कैसे निकालेंगे कि हमने ये जो शर्त बताई है कि कर्व सेकंड की प्रवणता कर्व फ़र्स्ट की प्रवणता से कम या बराबर होनी चाहिए। तो ये यहाँ पर हमने शर्त लगा दी है। इस शर्त से हमने टी की वैल्यू जो टेम्परेचर है उसकी वैल्यू निकाली है कि T should be less than और equals to N lambda mu naught mu square upon three K B multiplied by J plus one over J. तो ये जो टेम्परेचर है जहाँ वह ताप जिस पर उपरोक्त शर्त बराबर होती है उसे क्रांतिक ताप कहते हैं। तो इसका मतलब टी जो है इस वैल्यू से या तो बराबर हो या कम हो। तो जहाँ बराबर हो रहा है वो एक हमने फिक्स कर दिया कि यहाँ से तो कम होना ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो वो जो एक क्रिटिकल टेम्परेचर है this is called critical temperature और टी सी टी सी से हम इसे कहेंगे। सो टी सी की वैल्यू हो गई N lambda mu naught mu square upon three K B J plus one over J. So पदार्थ में स्वतः चुंबकन की आवश्यक शर्त ये हो गई कि T should be less than और equals to T C. Temperature जो है टी सी से या तो बराबर हो सकता है या कम होना चाहिए, उस कंडीशन में उसमें स्वतः चुंबकन उत्पन्न होगा। और T greater than T C पे होगा पैरामैग्नेटिक स्टेट। तो जहाँ देख सकते हैं हम, ये देखिए इस टेम्परेचर से ऊपर ये क्या है, फेरोमैग्नेटिक की शर्त को फॉलो कर रहा है, लेकिन इसके नीचे पैरामैग्नेटिक सॉरी टेम्परेचर के ऊपर तो किसको फॉलो करेगा, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू एक तरीके से सैचुरेशन की वैल्यू कम हो जाएगी, तो ग्राफ नीचे की तरफ जाएगा, तो पैरो पैरामैग्नेटिक को फॉलो करेगा। सिंस देखिए आप नीचे की तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ नहीं जाएगा। टी अगर हम बढ़ा रहे हैं तो ग्राफ नीचे की तरफ जाएगा पैरामैग्नेटिक वाला, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू टेम्परेचर बढ़ाने पे एक तरीके से आ, क्या करेगी, इफ़ेक्टिव नहीं रह पाएगी, क्योंकि वो उसको टिल्ट कर रही थी डायरेक्शन में, लेकिन अब नहीं हो पाएँगे, उनकी डायरेक्शन डिसमिस होएगी, तो वो सेचुरेशन से दूर की तरफ भागेंगे, तो ये जीरो की तरफ अप्रोच करेगा। लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर कम करेंगे, T is less than T C करेंगे, तो ये क्या होगा, सेचुरेशन की तरफ अप्रोच करेगा, तो फेरोमैग्नेटिक की तरफ जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट था और टी सी यहाँ पर क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में देखेंगे हम Curie Weiss law. Thank you.